जो Google Calendar है बेसिकली ये एक तरह से जो हमारा फिजिकल Calendar होता है ये वर्चुअल Calendar है, और जब ये वर्चुअल हो गया तो इसकी एडवांटेजेस भी बढ़ जाती हैं। जैसे इसमें हम मीटिंग्स शेड्यूल कर सकते हैं, इवेंट क्रिएट कर सकते हैं, जो अपना टास्क है उसको असाइन कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। नाउ अब मैं अगले स्लाइड में आता हूँ और इंट्रोडक्शन अबाउट Google Calendar थोड़ा सा मैं इंट्रोड्यूस कर देता हूँ इसका। तो जो अगर मैं अगर बात करूँ इसका जो कंटेंट का कि Google Calendar is a powerful free service you can use to organize your schedule and coordinate events with others. आप मीटिंग जब क्रिएट करेंगे तो आप अपने टीम मेंबर्स को, आप गेस्ट को भी ऐड कर सकते हैं इजीली रियल टाइम में, ठीक है। It has many useful features including the ability to share calendars with others and easily switch what is currently being displayed. ये आप जो जैसे है ना कि Calendar में आप जाएंगे तो वीक वाइज आप डेटा देखना चाहते हैं, मंथ वाइज देखना चाहते हैं, ईयरली देखना चाहते हैं, सारा चीज़ें एट ए सिंगल क्लिक आप उसको स्विच कर सकते हैं, ठीक है। और जो Google Calendar है आप उसको कहीं भी एक्सेस कर सकते हैं, अपने कंप्यूटर पे, अपने Mobile पे, किसी भी डिवाइस पे आप इसको इजीली एक्सेस कर पाते हैं। नाउ सबसे पहला इंपॉर्टेंट चीज़ आता है कि आप जो Google Calendar है आपका उसको आप एक्सेस कहाँ से करेंगे। तो मैं आपको एक इम्पोर्टेंट यहाँ पे चीज़ बता रहा हूँ, इम्पोर्टेंट थिंग कि आपको कोई भी GoogleWorkspace का कोई भी ऐप को एक्सेस करना है, आपको सिंपली अपने जैसे आप ओपन करेंगे तो आपका ये दिखेगा इस तरह से, ये फर्स्ट स्क्रीन दिखेगा आपका, और आप चले जाएंगे यहाँ पे गूगल ऐप्स पे। गूगल ऐप्स पे जाएंगे तो सारे के सारे जितनी GoogleWorkspace में चीज़ें दी हुई हैं वो सारा का सारा यहाँ से आप एक्सेस कर सकते हैं, जैसे डॉक, सारे के सारे चीज़ें, ठीक है। तो मुझे अभी क्या करना है, एक्सेस Calendar, तो मैं जाऊंगा GoogleWorkspace बटन्स पे, then Calendar पे क्लिक करूंगा। नाउ जैसे ही Google Calendar ओपन होता है उसका इंटरफेस कुछ इस तरह से दिखता है। तो मैं आपको सारे ऑप्शन से अभी इंट्रोड्यूस कराऊंगा कि कौन सा ऑप्शंस किस लिए है और कैसे हम इनको यूज़ करते हैं, ठीक है। नाउ यहाँ पे छोटा सा इसका इंट्रोडक्शन आप पढ़ सकते हैं, मैं ज़्यादा वो कंटेंट डिटेल्स में नहीं, ज़्यादा मैं फोकस करूँगा प्रैक्टिकल चीज़ें पे कि हम उनको चीज़ों को कैसे एक्सेस करेंगे, ठीक है। अब बात आती है कि नेविगेटिंग Google Calendar, ये मेन इंपॉर्टेंट फीचर है जो कि हम Google Calendar में देखते हैं। जैसे अभी मेरा जो आप इंटरफेस देख रहे हैं ये वीकली है, यानी कि वीक वाइज मुझे चीज़ें दिख रही है।
मैं चाहता हूँ कि मेरा जो डेटा है मुझे ये डे वाइज दिखे। मैं सिंपली डे पे क्लिक करूँगा और ये मुझे डे वाइज दिखेगा। मैं वीक वाइज देख सकता हूँ, मैं यहाँ पे मंथ वाइज देख सकता हूँ, मैं यहाँ पे ईयरली देख सकता हूँ, मैं यहाँ पे स्केड्यूल जो हमारा है उसको देख सकता हूँ by schedule time. Now four days में देख सकता हूँ, चार चार दिन का, ठीक है, इस तरह से। तो इस तरह से मल्टीपल हमारे पास इंटरफेस है नेविगेट करने के लिए। और यहाँ पे आपको ना शॉर्टकट भी दिया हुआ है, जैसे डी प्रेस करेंगे, जैसे आप यहाँ पे हैं और डब्ल्यू प्रेस कर देंगे तो ये वीक वाइज हो गया, वाई प्रेस कर देंगे ईयरली हो जाएगा। तो यहाँ पे आप उसको चीज़ों को देख करके भी आप सीख सकते हैं कि कैसे क्या एक्सेस मुझे करना है। लेकिन जो डिफ़ॉल्ट आपका सेटिंग होता है वो वीकली ही होता है, ठीक है। अब बात करते हैं, जैसे आप वीक में आए तो आपको प्रीवियस वीक में जाना हो, फॉरवर्ड वीक में जाना हो, तो आप नेक्स्ट और प्रीवियस वीक में यहाँ से नेविगेट कर पाएंगे। अगर आप यही चीज़ मंथ करेंगे तो मंथ में आपको यहाँ से क्या कर सकते हैं, नेक्स्ट मंथ और प्रीवियस मंथ आ जाएगा। अगर यहाँ पे आप ईयरली आएंगे तो यहाँ पे ईयर आ जाएगा कि नेक्स्ट ईयर प्रीवियस ईयर, देखिए यहाँ पे previous next year previous year आ गया ना। तो इस तरह से क्या होगा कि वो ऑटोमेटिक इसके अकॉर्डिंग चेंज होते रहता है, ठीक है। यानी कि यहाँ से आप बैकवर्ड और यहाँ से फॉरवर्ड आप जा सकते हैं। अब वो वीक हो, मंथ हो, डे हो, उससे कोई मैटर नहीं है। यहाँ पे आपका है कि कोई इवेंट वगैरह को सर्च कर सकते हैं, कुछ आपको सेटिंग्स है वो सेटिंग यहाँ से चीज़ें कुछ सेट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जो अकाउंट्स लॉगिन है वो दिखता है। यहाँ पे भी आपका GoogleworkSpace का वो आइकन दिखता है कि यहाँ से भी कोई चीज़ आपको एक्सेस करना है अगले टैब में तो आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पे Google Calendar का लोगो लगा हुआ है। यहाँ पे आपका मेन्यू है जो यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। वीक है तो ये जो यहाँ पे शो होता है ये आपका मंथ शो हो रहा है इस वीक का। और मैं यहाँ पे एक बारी वीक का देखूँ, मंथ का देखूँ तो मंथ यहाँ पे शो हो रहा है छोटा सा, और यहाँ पे पूरा कम्प्लीटली आपका मंथ यहाँ पे शो हो रहा है। मैं वीक में आता हूँ। नाउ यहाँ पे जब आने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे कुछ माई कैलेंडर पे हुआ है और यहाँ पे जो तीन तरह के लेबल्स बने हुए हैं, जैसे आ, मेरा नेम हो यहाँ पे, बर्थडेज हैं और टास्क हैं। तो आप टास्क ऐड करोगे तो ये ग्रीन कलर का दिखेगा। बर्थडे ऐड करोगे, सपोज़ मान लो मेरा कोई टीम का मैं बर्थडे मुझे याद नहीं है, मैं चाहता हूँ कि उनका बर्थडे थर्टी को है, तो मैंने यहाँ पे गया और मैं यहाँ पे सेट करता हूँ बर्थडे, ठीक है। यहाँ पे मोर ऑप्शंस आता हूँ और मैंने सेट किया डिफ़ॉल्ट टाइप वेज, नहीं दिख रहा है ना, यस यस, यहाँ पे आया था ऑप्शन एक बारी, या अभी आप देख पा रहे हैं यहाँ पे लेबल्स वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। मैंने दिया डिफ़ॉल्ट विजिबिलिटी, अभी ऑप्शन नहीं आ रहा है, कोई इशू नहीं है। मैं एक बार आपको अभी थोड़ा सा अपडेट कर देता हूँ यहाँ पे। क्रिएट, कोई इशू नहीं आ रहा है, बस हो रहा है, तो मैं अभी अभी बता दूंगा, कोई इशू नहीं है इनको। सो मैं अभी देख लूँ एक बार पीपीटीज़ की क्या हमें बताना है आपको, या मैंने ये चीज़ बता दी आपको। और नेक्स्ट है हमारा इवेंट। सो हम इवेंट कैसे ऐड करेंगे, कोई आपका मीटिंग है, कोई आपका वो सारी चीज़ें हैं, वो उनको ऐड कैसे करोगे। तो मैं यहाँ पे गया और इस पर क्लिक करूँगा। जिस टाइम पे टाइम पे मुझे इवेंट वगैरह क्रिएट करने हो तो यहाँ पे आप क्रिएट पे भी आकर के इवेंट पे क्लिक करेंगे तो इवेंट क्रिएट होगा। या फिर मैं यहाँ पे जैसे देखिए यहाँ पे अगर मैं इवेंट पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मुझे क्या करेगा कि इस पर टाइम वगैरह सारा चीज़ का सारा जो ये रेड वाला होगा जहाँ पे होगा वहाँ पे ये टाइम पर टाइम ऑटोमेटिक वन आवर का डिफरेंस लेकर के ये ले लेता है। आपको अगर चाहिए कि आ, मुझे आ, कल के डेट में यहाँ पे मुझे डेट चाहिए तो इस पर क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक यहाँ पे देखिए डेट फैच कर लेता है और ये आ जाएगा। सपोज डेट मान लीजिए मुझे कल मीटिंग करनी है या फिर आ, किसी का बर्थडे है तो मैं बर्थडे सेलिब्रेशन करना चाहता हूँ, बर्थडे, ठीक है, और मैंने टाइम दे दिया उसका टू टू थ्री, ठीक है, और यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ इसको टास्क में, मैं इवेंट नहीं टास्क में मैं ऐड कर देता हूँ। और यहाँ पे मैं ये लोडिंग हो जाने देते हैं, इसको सेव कर देता हूँ। तो हमारा ये जो टास्क है यहाँ पे एडेड हो जाएगा। हम देखेंगे सेविंग के बाद ये हमारा टास्क जो है ऐड हो जाएगा यहाँ पे। जब तक ये सेव हो रहा है तब तक मैं एक इवेंट क्रिएट करके आपको दिखा देता हूँ कि जैसे इवेंट में मैं क्लिक करूँगा तो मैंने यहाँ पे इवेंट क्लिक किया और मुझे इस इवेंट को मुझे डेट में क्या चाहिए, थर्टी को चाहिए, और टाइम क्या चाहिए, स्टार्टिंग टाइम मुझे चाहिए थ्री फिफ्टीन, और यहाँ पे मुझे चाहिए ओनली फाइव फिफ्टीन तक मुझे टू आवर्स का इवेंट चाहिए। मीटिंग विथ मैंने यहाँ पे डाल दिया टीम, मीटिंग विथ टीम मैंने यहाँ पे डाल दिया टीम, और यहाँ पे मैंने सेव कर दिया। तो आप देख पा रहे हैं कि मीटिंग विथ टीम हो गया यहाँ पे। अभी देखेंगे आप यहाँ पे बर्थडे यहाँ पे आ गया, ठीक है, यहाँ पे जो भी मेरा पहले का वो टास्क वगैरह था वो आ रहा है यहाँ पे। तो आप देख रहे हैं टास्क यहाँ पे क्या हो रहा है, ग्रीन शो हो रहा है। यहाँ पे मैं अगर बर्थडे का बात कर रहा हूँ यहाँ पे, तो हमारा जो बर्थडे होगा वो क्या होगा, आ, ये शो करेगा आपका ऑरेंज से, सॉरी पिंक से, इस तरह से। हॉलीडेज है तो आपका हॉलीडेज इससे शो करेगा इस तरह से। देखिए यहाँ पे आ रहा है ना क्रिसमस इवेंट्स इस तरह से, और बर्थडे का आ रहा है तो बर्थडे शो करेगा इस तरह से। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, अपना मल्टीपल इवेंट, इवेंट में आपका नेम आ गया, ये टास्क हमारा शो हो रहा है और ये हॉलीडे शो हो रहा है। तो यहाँ पे जो आपके ऐड करना चाहेंगे वो सारे का सारा चीज़ क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। इसमें मैं बताना चाहूँगा आपको इवेंट वाले में कि अगर ना आपको यहाँ पे एडिट करता हूँ मैं इसी को, सेम इसी को एडिट करता हूँ मैं अभी, तो एडिट करते टाइम अभी देखेंगे आप कि ये दिसंबर 23 और 30, मान लीजिए मुझे यही सेम टाइम पे फोर डेज़ या अ वीक अ मंथ पूरे ईयर इसी टाइम पे मुझे टीम के साथ मीटिंग चाहिए, तो मैं मुझे मैं तो पर डे उसको इवेंट क्रिएट नहीं करने जाऊंगा। तो यहाँ पे ऑप्शन शो करता है ऑल डे, यानी कि मुझे पूरे दिन इसका चाहिए, नहीं मुझे पूरे दिन नहीं चाहिए, मुझे डज नॉट रिपीट यानी रिपीट नहीं चाहिए, मतलब उसी पर्टिकुलर दिन डे पे ये केवल काम करेगा। लेकिन मैं चाहता हूँ कि डज नॉट रिपीट पे जा करके ये हमारा क्या कहाँ पे जाए, ये डेली स्केड्यूल यानी कि डेली ये हमारा इसी टाइम पे चले, वीकली ऑन सैटरडे यानी वीक में एक बार, month on the last Saturday, annual on December thirty, every week week day. तो इस तरह से आप ऐड कर सकते हैं। अगर आपको कस्टम करना है कि मुझे किसी week particular repeat every first week यानी कि एक एक वीक में क्या करना है, मुझे मंडे को चाहिए, ट्यूसडे को चाहिए, और मैं इसको डन कर दूंगा। और डन करते ही मुझे क्या करेगा, मैं सेव क्वेरी करूँगा। तो आप यहाँ पे मैं अगर आपको दिखा पाऊँ इधर, तो आप देखें वीक में क्या हो गया, इसमें, इसमें और इसमें ये चार तीन आया ना। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, इवेंट को ऐड कर सकते हैं। अब इवेंट मान लीजिए मेरा ख़त्म हो गया, तो मैं डिलीट कैसे करूँगा, राइट क्लिक करूँगा इस पर, इस इवेंट पे, सॉरी इस इवेंट पे मैंने क्लिक किया और मैंने डिलीट बटन पे क्लिक किया और ऑल इवेंट, अगर दिस इवेंट करूँगा तो केवल यही इवेंट डिलीट होगा इस पर्टिकुलर डे पे, लेकिन मुझे ऑल इवेंट डिलीट करना है तो मैं क्लिक करूँगा ऑल पे और ये कर दूंगा ओके। तो आप देख पा रहे हैं ये हमारा पूरा ऑल का ऑल इवेंट डिलीट हो चुका है। ठीक है, इस तरह से हम ऑल इवेंट डिलीट कर सकते हैं। नाउ हमारा इवेंट का मैंने आपको बता ही दिया कैसे ऐड करते हैं।
एक और चीज़ें मुझे यहाँ पे लेफ्ट हो रही हैं, तो मैं अगेन इवेंट एक क्रिएट करता हूँ यहाँ पे, जो मैंने बेसिक इवेंट आपको बता ही दिया। नाउ मैंने अभी बताया कि आपको जो भी डेट में आपको यूज़ करने हैं, जैसे अभी जनवरी में मुझे सेट करने हैं, तो मैंने सेकेंड जनवरी को लीव है, मैं बट विश करने के लिए अपने टीम्स को इनवाइट करना चाहता हूँ। तो हैप्पी न्यू ईयर मैंने यहाँ पे सर्च किया, सॉरी मैंने सेट किया। मैं यहाँ पे फर्स्ट जनवरी को डे में मैंने टेन एम से लेकर के अलेवन एम मैंने मीटिंग रखना चाहता हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि डज नॉट रिपीट, ये तो रिपीट नहीं होगा, मुझे फर्स्ट डे ही रखना है। और मोर ऑप्शंस में आता हूँ तो मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ कि ऐड लोकेशन, यानी कि मीटिंग जो हमारी होगी वो कहाँ पे होगी, ऐड लोकेशन हम डाल सकते हैं, लोकेशन का वो चीज़ डाल सकते हैं। ये नोटिफिकेशन टाइमिंग जो है आपका, नोटिफिकेशन टाइमिंग में क्या होता है कि ये मीटिंग जब होगी उससे कितने टाइम पहले मुझे अपने टीम्स को, मुझे जिसके साथ मीटिंग करना है उनको नोटिफाई करना है। तो यहाँ पे वो चीज़ें हम लोग कर सकते हैं, नोटिफिकेशन आफ्टर टेन, या फिर ईमेल सेंड करना है तो ईमेल भी सेंड कर सकते हैं आप। तो यहाँ पे मिनट है, आवर है, डे, वीक आपको सेंड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कि ये हमारा लेबल लगा हुआ है और देन यहाँ पे बिजी डिफ़ॉल्ट विजिबिलिटी ये चीज़ें हो रही हैं। यहाँ पे आप ना कुछ चीज़ ऐड कर सकते हो कि इस जो इवेंट है इसके साथ जिसको मैंने इनवाइट करूँगा उसको मेल जब जाएगा, उसको नोटिफिकेशन जाएगा, तो उसको ये चीज़ें जो इंपॉर्टेंट नोट्स हो, कुछ एजेंडा आपका मीटिंग्स वगैरह का इवेंट का, वो यहाँ पर राइट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आता है गेस्ट। जैसे हम यहाँ पे कुछ आइटम हमारे टीम्स के मेंबर नेम्स दिख रहे हैं आपको, तो आप जिनको भी इनवाइट करना चाहते हैं उनका ईमेल आईडी यहाँ पे सिंपली टाइप कर सकते हो। जैसे मैं मोहित को टाइप करता हूँ, यहाँ पे मैंने मोहित को सेलेक्ट कर लिया। मैं यहाँ पे विशाल को सेट करना चाहता हूँ, मैंने विशाल को सेंड कर दिया। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, क्रिएट इनका ऐड कर सकते हैं अपने गेस्ट को। मुझे मान लो मैं चाहता हूँ कि मोहित ऐड हो बट विशाल ऐड ना हो, तो मैं विशाल को ऑप्शनल भी कर सकता हूँ कि मैंने विशाल को रखना है मीटिंग में, लेकिन मुझे ये इम्पोर्टेंट नहीं है कि विशाल को वो मीटिंग अटेंड करना ज़रूरी है, कंपलसरी है, तो मैं मार्क कर दूंगा इनको ऑप्शनल। इनके ऊपर जाऊंगा और ये हमारा होवर होगा, इसको मैं क्या कर सकता हूँ, मार्क एज ऑप्शनल कर सकता हूँ, ठीक है, इस तरह से। नाउ अभी आता है कि रूम्स। तो जैसे अभी ना रूम्स आपका जो भी ऑफिस वगैरह में रूम्स बने होते हैं, तो आप रूम को भी पर्टिकुलर बुक कर सकते हो ताकि उस टाइम पे कोई दूसरा टीम मेंबर उस रूम को रूम में जा कर के अपना मीटिंग ना कर दे हो, ताकि आपको डिस्टर्बेंस हो, ठीक है। तो इस तरह से रूम भी सेट कर सकते हो यहाँ पे।
नाउ ये पूरा चीज़ करने के बाद आप सिंपली सेव पे क्लिक करोगे तो ये पूछेगा, एक पॉपअप मैसेज आएगा और पूछेगा कि जिसको आपने गेस्ट में ऐड किया है क्या उसको एक नोटिफिकेशन जाए, उसको ईमेल अपडेट हो। तो मैं चाहता हूँ कि उनको ईमेल ना जाए, तो मैं डोंट सेंड करूँगा, वो उनको ईमेल नहीं जाएगा, लेकिन ये इवेंट ऐड हो जाएगा। तो इवेंट ऐड हो गया। मैं यहाँ पे जाता हूँ और इस इवेंट को मैं कर देता हूँ डिलीट, ताकि वो डोंट सेंड, इवेंट डिलीट हो गया। मतलब कि हम उस उनको इवेंट को ऐड करके करने के बाद उनको अपडेट कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, या फिर इवेंट जब डिलीट कर रहे हैं तब भी अपडेट कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। वो टोटली आपके ऊपर डिपेंड होता है कि आप उनको अपडेट देना चाहते हो कि नहीं देना चाहते हो, ठीक है। लेकिन देनी अच्छी बात है, मैंने अभी डेमो पर्पज़ से दिखाया इसलिए मैंने उनको अपडेट नहीं दिया बिकॉज वो डिस्टर्ब होंगे। Now creating calendars, जैसे आपको कोई Calendar क्रिएट करना है, आप अपना Calendar बनाना चाह रहे हैं, या फिर आप अपने अकॉर्डिंग आपको होता है कि आपको पहले पता होता है कि मुझे यहाँ यहाँ जाने हैं, यहाँ इस जिस दिन आपको लीव चाहिए, तो आप अपना Calendar भी क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करोगे और यहाँ पे क्रिएट ए न्यू Calendar पे क्लिक करोगे, आ रहा है कि आप कोई भी Calendar भी ऐड कर सकते हो। जैसे आपने क्रिएट न्यू Calendar पे दिया, Calendar पे यहाँ पे उसका नेम दे दीजिए, ठीक है, माय न्यू Calendar, क्या आप डिस्क्रिप्शन दे दीजिए, टाइम जोन यहाँ पे क्रिएट Calendar पे क्लिक कर दीजिए, तो ये आपका Calendar क्या हो जाएगा, क्रिएट हो जाएगा। यहाँ पे Calendar creating इन प्रोग्रेस है, तो फ्यू मिनट्स या फ्यू सेकेंड्स ये लेगा। देखिए यहाँ पे आ गया माय न्यू Calendar. तो मैं अब बाहर आता हूँ यहाँ से और यहाँ पे आप देखेंगे आकर के तो माय न्यू Calendar आ गया यहाँ पे। अब इसमें आपको कोई भी चीज़ें ऐड करनी हो, लेबल्स वगैरह इनका कलर वगैरह चेंज करने हो, आप यहाँ जा करके कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं। ऐसा कलर आप रखें जिसको कि मिसमैच ना हो। तो मैंने इस तरह से अपना Calendar रख दिया। अब कोई किसी का Calendar है उसको एक्सपोर्ट कैसे करेंगे, तो सपोज that मैं अभी मेरे पास ये बर्थडे Calendar या टास्क Calendar है, तो मैं टास्क Calendar को एक्सपोर्ट वगैरह भी कर सकता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे जाऊँ सेटिंग्स, वेरी सेटिंग्स का सेटिंग, यहाँ पे देखिए इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट Calendar आ रहा है, तो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे आपको एक्सपोर्ट का आ रहा है कि आप इसमें से कौन-कौन से Calendar को एक्सपोर्ट करना चाहते हो। तो मैं यहाँ पे गया, मैं कि माय न्यू Calendar वाला केवल एक्सपोर्ट करना है, तो मैं यहाँ पे न्यू Calendar को सिलेक्ट किया और एक्सपोर्ट कर दिया। तो मैं जितने भी मैंने माय न्यू Calendar में चीज़ों को ऐड किया था वो सारे के सारे एक्सपोर्ट हो जाएंगे और मैं किसी दूसरे को शेयर कर सकता हूँ। अब मैं वो तो एक्सपोर्ट कर लिया, अब उन उसी Calendar को मान लो जब कोई दूसरा टीम मेंबर इंपोर्ट करना चाहेगा वो कैसे करेगा, वो इसमें आएगा इंपोर्ट कैलेंडर्स में और जो मैंने वो जिप फोल्डर दिया था इसको क्लिक करके ओपन करेगा और यहाँ पे क्या करेगा, इंपोर्ट कर लेगा और इंपोर्ट करेगा तो वो उसका जिप फोल्डर क्या हो जाएगा, एक्सट्रैक्ट होकर के सारे इवेंट्स वगैरह ऑटोमेटिक उसके कैलेंडर में ऐड हो जाएंगे। I hope आपको ये चीज़ें समझ में आई गई होंगी कि आप कैसे कैलेंडर क्रिएट करते हैं और कैसे इंपोर्ट करेंगे, कैसे एक्सपोर्ट करेंगे सारी चीज़ें। मैंने यहाँ पे आपको कुछ Google Calendar के शॉर्टकट्स दे रखे हैं जिसको कि आप यूज़ करके अपना वर्क इफेक्टिवली बना सकते हैं और उसको यूज़ डिफरेंट वे में कर सकते हैं या फिर फास्ट यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको मोर डिटेल्स में और कैलेंडर के बारे में जानना है तो आप इस लिंक पे क्लिक करके आप उसको रीड आउट कर सकते हैं, जो कि ऑफिशियली गूगल के आ, वो ब्लॉग्स हैं, तो आप वहाँ पे जा कर के भी रीड आउट कर सकते हैं।